नमस्कार, मैं हूं मुदित श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं hindinama की एक खास पेशकश जिसका नाम है जो मेरे घर कभी नहीं आएंगे। इस सीरीज़ में हम उन लोगों के यहाँ जाएंगे, उन कलाकारों के यहाँ जाएंगे जो शायद लगता है कि हमारे घर कभी ना आए। इस सीरीज़ के पहले एपिसोड में हम जा रहे हैं गीत चतुर्वेदी जी के यहाँ। तो भोपाल हम आ चुके हैं, अब बस उनके घर जाने वाले हैं। नमस्ते सर।
आओ, आइए मुदित, आइए।
जी, कैसे हैं सर?
बस बढ़िया बढ़िया, एकदम ठीक हूँ मैं। आइए। हम्म, आइए आइए आइए।
तो फाइनली सर घर पे आने का मौका मिल गया है। मैं बड़े दिनों से कोशिश कर रहा था, मौके भी नहीं हो पा रहे थे, लेकिन आज मौका बन पड़ा है तो अच्छा लग रहा है आपके साथ आपके घर पे बैठ।
मुझे भी मुझे भी मुझे भी मुदित बहुत अच्छा लग रहा है और स्वागत है आपका मुदित यहाँ पर।
शुक्रिया सर। आजकल क्या लिखने में क्या चल रहा है आजकल, कि कहाँ ज़्यादा वक्त लग रहा है
लिखना तो सब कुछ उस पार।
उस पर?
<laughs> इस समय ज़्यादातर समय मेरा मेरा नया नॉवल उस पार, जो कि बिंज ऐप पर सिलसिलेवार रूप से प्रकाशित हो रहा है, सप्ताह के चार दिन लगभग उसी की लिखाई में मेरे जाते हैं।
जी अच्छा, तो ये लिखने वाला समय ज़्यादातर मुझे लगता है रात में ही होता होगा, जैसे मुझे पता है।
हाँ बिल्कुल, मैंने दिन में लिखने का लगभग काम किया ही नहीं है। ज़्यादातर अपने पूरे जीवन में जितनी भी लिखाई की है वो सब रात की है।
तो दिन में जाहिर सी बात है लेट सो करके उठते होंगे सर आप,
हाँ, मैं सुबह ही देर से सोता हूँ, सुबह छः साढ़े छः के आसपास सोता हूँ और उठता हूँ बारह साढ़े बारह एक बजे के आसपास।
तो मेरी वजह से फिर आप आज शायद आपको जल्दी उठना पड़ा।
हाँ, थोड़ा हमने इसको थोड़ा सा थोड़ा सा आगे खींच लिया इसको आज।
जी जी। तो यहाँ पर कैसे मन हुआ सर भोपाल में रहने का? अचानक से ख्याल आया था या कभी सोचा था कि भोपाल में रहना है या?
मुदित, मैं एक अखबार में काम करता था और उस अखबार के कारण मेरा तमाम शहरों में तबादला होता था।
जी जी।
उन्हीं तबादलों के सिलसिले में जो है मैं एक बरस भोपाल पहुंचा।
अच्छा।
हाँ, भोपाल आने के बाद यहाँ मैंने नौकरी छोड़ दी और पूरे समय स्वतंत्र लेखन या अपने लेखन को समय देने का फैसला किया। तो चूंकि यहीं पर छोड़ी थी तो यहीं पर टिक गए, यहाँ से कहीं दूसरी जगह हिले ही नहीं।
जी जी।
हम्म।
तो अ, ऐसे कितना समय हुआ होगा सर भोपाल शिफ्ट हुए?
नौ साल लगभग हो रहे हैं मुझे भोपाल में, नौ साल के आसपास भोपाल हो गया मुझे।
अच्छा, काफ़ी लंबा वक्त हो गया भोपाल के साथ।
हम्म हम्म बिल्कुल, क्योंकि मुंबई, मैं मुंबई का रहने वाला हूँ, पला बढ़ा, पैदाइश, परवरिश, पढ़ाई लिखाई सब कुछ मुंबई की है। मुंबई में मैंने गुजारे अपने जीवन के शुरुआती तेईस बरस, और उसके बाद सबसे ज़्यादा किसी शहर में अगर समय गुजारा तो वो भोपाल है।
अच्छा। ओ।
मतलब इतना समय मुंबई के अलावा किसी दूसरे शहर में नहीं गुजारा था।
हाँ, तो ये भोपाल के लिए मुझे लगता है कि एक अच्छी बात है, खासकर हम जैसे लोगों के लिए <laughs> कि अ,
मेरे लिए भी यकीनन, क्योंकि भोपाल बहुत खूबसूरत शहर है, सांस्कृतिक शहर है और मुझे अच्छा लगता है यहाँ पर।
जाहिर सी बात है। जी जी, मुझे भी बहुत पसंद है वैसे शहर के मामले में, एक शहर के तौर पे भोपाल मुझे काफ़ी पसंद
हम्म हम्म हम्म, हम्म, बिल्कुल। तो चाय पियोगे मुदित?
है। चाय तो पियेंगे सर।
चलो मैं आज तुमको अपने स्टाइल की चाय पिलाता हूँ।
कुछ अलग तरीके की चाय है।
कुछ थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट, लेकिन काली चाय होगी वो।
जी जी। हाँ बिल्कुल, मुझे तो काली चाय पसंद है।
ठीक है, चलो आओ, है ना, बिल्कुल आ जाओ।
<laughs> जी ठीक है सर, आइए जी।
हम्म।
तो हम अ, चाय और कविता का बड़ा एक रिश्ता है, नाता है। और आपके लिए चाय के साथ कैसा है, है? ज़्यादा चाय होती है या ठीक ठाक कब नॉर्मल चाय होती है?
चाय अपने आप में एक कविता है।
<laughs>
मतलब जो लोग चाय के शौकीन हैं वो इस बात से बहुत मतलब ज़रूर इसे मानेंगे कि चाय अपने आप में एक कविता है।
जी।
और मेरे साथ तो ऐसा है कि शुरुआत में तो बहुत ज़्यादा चाय होती थी।
अच्छा।
हाँ, लगभग मैं एक दिन में तीस से चालीस कप चाय पी जाया करता था।
<laughs>
पिछले दो वर्षों से ना थोड़ा सा कंट्रोल किया है मैंने, तो अभी भी, लेकिन फिर भी आठ से दस कप चाय दिन भर में हो जाता है।
हम्म हम्म,
और रात के समय खासकर जब मैं लिखने बैठता हूँ तब चाय ज़्यादा होती है।
हम्म, ज़्यादा होती है। अच्छा, और इसमें कुछ नहीं है, केवल गर्म पानी और चाय पत्ती।
कुछ नहीं है इसमें, सिर्फ सिर्फ गर्म पानी है और ये चाय पत्ती है।
वाह।
और मज़े की बात है कि ये जो वाली जो चाय पत्ती है ना, ये मैं दो तीन बार इस्तेमाल कर लूँगा।
हम्म। हाँ, ये किया जा सकता है।
हाँ।
तो ऐसे किचन में सर आपका मन लगता है या फिर अ, ऐसे बना लेते हैं कि भाई बनाना है इसलिए, या?
किचन मेरे किचन मेरी पसंदीदा जगहों में से एक है।
जी। अरे वाह, अरे वाह।
आ, ऐसा कहें कि ऐसा कहें कि जब मैं कुछ नहीं कर पा रहा होता, किसी खास किस्म के ब्लॉक्स ब्लॉक में फंसा हुआ रहता हूँ, विचार कहीं रुके हुए हैं या अनुभूतियाँ ठीक से मेरे सवालों का जवाब नहीं दे रही हैं, तो उस समय मेरा रिफ्यूज़, मेरी शरण जो है वो किचन होती है।
जी। thank you. जी।
और किचन में आ कर के बहुत सारे ताले मेरे मन के, मेरे दिल के बहुत सारे ताले खुल जाते हैं।
खुल जाते। वाह। कोई एक खास डिश पसंद है आपको बनाना या हम्म हम्म, दाल।
बहुत साधारण सी चीज़ दाल। हम्म, मुझे तरह तरह की दाल और दाल के साथ खूब प्रयोग करना ये मुझे पसंद है।
वाह। वाह।
और मैं अलग अलग तरीकों की दाल बना भी लेता हूँ।
तो और सबसे ज़्यादा परिवार वाले लोग क्या पसंद करते हैं आपके हाथ का बना हुआ खाना?
ज़्यादातर चीज़ें पसंद करते हैं वो, आ, कई बार मुंह पे बोलते हैं कि पसंद करते हैं।
<laughs>
<laughs> लेकिन ज़्यादातर चीज़ें जो मैं बनाता हूँ, जैसे कभी पनीर बना दिया मैंने, या राजमा बनाया, या छोले बनाए मैंने, अमृतसरी पिंडी छोले मैं अच्छे बनाता हूँ, है ना, पनीर की कुछ भी डिश, या ऐसा कहें कि सब्ज़ी में कि मुझे कुछ मसाले दे दिए जाएं और कुछ सब्जियां दे दिए जाएं तो मैं ज़रूर कुछ न कुछ लजीज बना दूँ उसमें।
जी। हाँ। अरे वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया।
<laughs> हाँ मुदित, तो बताएं कैसी लगी चाय?
जी सर। कमाल है सर, मज़ा आ गया।
<laughs> इसको बनाने का दरअसल वही एक तरीका है, कुछ नहीं करना है, गर्म पानी।
जी। नहीं, मैं भी ट्राई करूँगा सर घर पे। <laughs> अच्छी है। तो परिवार में सर कौन कौन है?
मैं, भावना मेरी पत्नी, दो बच्चे, स्वधा मेरी बेटी है, अरीन मेरा बेटा है, और एक पेट है मेरे साथ में, भोटू, भोटू नाम का।
अरे वाह, अरे वाह, अरे वाह। तो अ, जैसे आप अ, पहले मुंबई में रहे, फिर काफ़ी लंबे समय से मुंबई में आप रहे, भोपाल फिर आना हुआ आपका, तो यहाँ से आगे क्या कोई ऐसी जगह है जहाँ पे आप बसना चाहते हैं या ऐसा सोचा है कभी?
हम्म हम्म। कुछ ऐसा ख़ास तौर पे सोचा नहीं है हम लोगों ने, लेकिन मैं और भावना अक्सर बातचीत के दौरान ये कहते हैं कि चीज़ें बेहतर हो जाएंगी और थोड़ा समय गुजर जाएगा, तो एक समय के बाद हम लोग हिमालय चले जाएंगे।
जी। अच्छा।
हम्म हम्म। हिमालय के फुट हिल्स में, या ट्रांस हिमालय में तो नहीं जा सकते, लेकिन फुट हिल्स में जाके कहीं रहेंगे।
तो हिमालय किसी खास वजह से या ऐसी?
प्रकृति, हम दोनों को प्रकृति के साथ एक गहरा लगाव है, और मेरे लिखने पढ़ने की जो प्रेरणा है, या कहें जिसको कि जो प्रेरक शक्तियां हैं, मुझे वो प्रकृति से मिलती हैं।
हम्म
तो मैं अपने आप को प्रकृति के ज़्यादा से ज़्यादा नज़दीक रखना चाहता हूँ।
हम्म।
हिमालय इसीलिए मुझे अट्रैक्ट करता है।
अच्छा। तो अब यहाँ पर रह, जैसे रह रहे हैं इस कॉलोनी में रह रहे हैं, तो यहाँ पर कहीं ऐसी कोई एक जगह है जहाँ पर आपको घूमना पसंद होता होगा या बैठना कहीं ऐसे पसंद होता है?
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ प्रकृति और हरियाली और ये तो काफ़ी उसका एक कुर्बत, उसकी एक संगत यहाँ मिलती है।
हाँ। हम्म।
लेकिन मैं रोज़ शाम को या सुबह या जिस समय मुझे सुविधा होती है, मैं बाहर सड़क पर वॉक करता हूँ।
जी। हम्म। अच्छा।
हाँ, स्ट्रीट में ही वॉक है, लेकिन यहाँ पे चूँकि हरियाली है, पार्क है, पेड़ पौधे हैं, तो वो कुर्बत या वो एक प्रेरणा या उस हरियाली से अपने भीतर की उस जीवनी शक्ति को जागृत करने का ये अवसर मुझे मिलता रहता है।
हम्म। तो कुछ कुछ जगह पे मैं भी जाना चाहूँगा जहाँ आप अ, जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, चाय ख़त्म करके चलते हैं।
हाँ बिल्कुल, चलिए ना, फिर हम लोग साथ में वॉक करते हुए बातें करेंगे। बिल्कुल बिल्कुल, चलिए, है ना। हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल।
<laughs> जी। तो ऐसा कोई काम अ, जो आप बहुत पहले से करना चाहते थे और अभी तक नहीं कर पाए और आपको लगता है कि शायद ही वो काम हो पाएगा, तो वो ऐसे कौन सा एक काम रह गया है बाकी अभी?
ऐसे बोलें तो मैं लॉर्ड्स में बॉलिंग करना चाहता था।
लॉर्ड्स में बॉलिंग, वाह।
हम्म। <laughs> मैं लॉर्ड्स में बॉलिंग करना चाहता था क्योंकि गेंदबाजी, क्रिकेट, ये ना मेरा बचपन का एक सपना था, एक शौक था।
जी। अच्छा। अच्छा।
और ये पता है कैसे हुआ?
हाँ।
हमारे मेरे बचपन में ना एक टीवी पे एक सीरीज़ आई थी दूरदर्शन पे, एक इंग्लिश सीरीज़ थी बॉडी लाइन।
हाँ। Body line.
हाँ, जिसमें डॉन ब्रेडमैन की ऑस्ट्रेलियन टीम और डगलस जार्डिन की इंग्लिश टीम, ये नाइनटीन थर्टी फाइव थर्टी सिक्स वाली जो सीरीज़ थी, उस पर एक पूरी की पूरी डॉक्यूमेंट्री या डॉक्यू ड्रामा उन लोगों ने बनाया था कि कैसे डगलस जार्डिन ने अपने बॉलर को, लारवुड नाम का, हैरल्ड लारवुड नाम का बॉलर था, उसको कहा था कि ऑस्ट्रेलियन टीम की शरीर को निशाना बना करके बॉलिंग करो।
जी। हम्म। हम्म। अच्छा।
वो अपने आप में क्रिकेट के इतिहास में ना सबसे बदनाम सीरीज़ में से एक है।
वाह। अरे वाह।
तो टीवी पर वो आई थी और मैंने उसमें लॉरवुड के प्रैक्टिस सेशन को जो फिल्माया गया था जिस तरह से उसको देखा था, और फास्ट बॉलिंग का जो पूरा ऑरा है वो मेरे ऊपर एकदम चढ़ गया था।
जी। वाह।
तो मैं फास्ट बॉलर बनना चाहता था और लॉर्ड्स को लेकर के एक सपना था मेरे अंदर।
वाह।
लेकिन जैसा कि आपका सवाल ही था कि जिस काम को अब आप नहीं कर सकते, तो ये काम अब मैं नहीं कर सकता। <laughs>
एक और बड़ा दिलचस्प सवाल मैंने सोच रखा था आपसे पूछूंगा करके कि अ, ऐसी कोई कहानी है या ऐसी कौन सी कोई किताब है जिसका एक किरदार आप जीना चाहते हैं, आपने कभी सोचा है इस बारे में तो?
बाणभट्ट,
अच्छा।
बाणभट्ट की आत्मकथा मेरी पसंदीदा किताब है, मेरा प्रिय उपन्यास है। हजारी प्रसाद द्विवेदी मेरे प्रिय लेखक हैं।
हम्म।
बाणभट्ट का जो चरित्र है वो किताब पढ़ते पढ़ते तो कई बार मैं जीता ही रहता हूँ, कई बार जी चुका हूँ, लेकिन ये बहुत दिलचस्प सवाल है तो उसमें मुझे बाणभट्ट की याद आती है क्योंकि वो एक ऐसा चरित्र है जो प्रेम की दुविधाओं में फंसा हुआ है और साथ ही अस्तित्व की ऊहापोह, पूरा जो दार्शनिक प्रश्न है इससे जूझ रहा है।
हम्म। जी। हम्म।
तो मुझे बहुत अट्रैक्ट करता है। दूसरी एक चीज़ ये भी है कि वो सातवीं आठवीं शताब्दी के भारत का चरित्र है जिसमें सब कुछ संस्कृत में बोला जाता था शायद।
हाँ, अच्छा।
तो मुझे वो जो पूरा छठवीं सातवीं शताब्दी वाला जो पीरियड है वो बहुत अट्रैक्ट करता है, खासकर अपनी दार्शनिक ऊंचाइयों के कारण।
अच्छा। हम्म।
ये भी एक रीज़न है बाणभट्ट की आत्मकथा में बाणभट्ट।
वाह, क्या बात, क्या बात है।
<laughs>
तो हमने क्रिकेट की क्रिकेट के आप सबको पता है आप क्रिकेट के बहुत शौकीन हैं। क्रिकेट पर हमने एक बात आपसे जानी, और किताब, जाहिर सी बात है, किताब भी आपने बताया कि आप कौन सा किरदार जीना चाहते हैं। एक और सवाल जो है फिल्म के बारे में, तो कल को अगर ऐसा होता है कि आप पर कोई बायोपिक बनती है, आप पर कोई एक फिल्म बनती है, तो आप अपने किरदार में किसको देखना पसंद करेंगे? कौन वो एक्टर होगा जो गीत बनेगा? क्या लगता है आपको?
हालांकि इस तरह के सवाल में जो एक्टर का नाम और चेहरा सबसे पहले मेरे जहन में आता है वो तो हमसे बहुत
जी,
उम्र भी है, ज़माना भी हो गया, लेकिन पंकज कपूर मुझे बहुत पसंद है।
पंकज कपूर, क्या बात,
पंकज कपूर का अभिनय, क्योंकि उनमें जितना वैविध्य है, जितना रेंज है, मुझे कई बार तो ये लगता है कि वो भारत में जो सिनेमा का पूरा इतिहास है सौ साल का, उसके वो सर्वश्रेष्ठ कलाकारों में से एक हैं।
वाह। <laughs>
या अगर मैं बायस्ड हो जाऊं तो मैं कहूँगा कि पंकज कपूर पूरे बीसवीं सदी इक्कीसवीं सदी के भारतीय सिनेमा के सर्वश्रेष्ठ अभिनेता हैं। तो मुझे लगता है पंकज कपूर
वो थोड़ा बहुत दिखते भी आपके जैसा है, ऐसा भी कुछ हो, <laughs> ऐसा भी हो सकता है शायद।
<laughs> शायद, क्योंकि उनको देखते मैं तो बचपन से देख रहा हूँ, और इसलिए भी क्योंकि वो फटीचर जैसा टीवी पे कैरेक्टर सीरियल आता था फटीचर दूरदर्शन पर, है ना, उसमें भी वो जम जाते हैं, जासूस करमचंद में भी जम जाते हैं, वो मकबूल में भी जम जाते हैं, और वो धर्म का धर्म फिल्म में वो जो बनारस का पंडित बना हुआ है उसमें भी जम जाते हैं।
<laughs> हम्म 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 जी, दूरदर्शन पे आया करता था, राइट।
तो ये वैविध्यता देख करके मैं जो चरित्रों का मानचित्र बनाने की कोशिश करता हूँ अपने आसपास की चीज़ों के हिसाब से, मुझे लगता है पंकज कपूर सबसे अच्छे हैं।
जी, वाह, क्या बात है। मेरे पापा को भी पंकज कपूर बहुत कमाल एक्टर लगते हैं।
<laughs> क्या बात है, क्या बात है।
तो जैसे किसी भी लेखक के लिए या किसी भी कवि के लिए उसकी पहली किताब एक बड़ा रोमांच की तरह आती है शायद, मुझे तो ऐसा लगता है। तो आपकी जब पहली किताब बन रही थी तो उस समय घर में क्या माहौल था या आपके दिमाग में क्या चल रहा था, किस तरीके से तैयारियां हुई पहली किताब को लेकर के, उसके बारे में अगर आप कुछ बता सकें तो।
पहली किताब की बात तो मेरे साथ बहुत लंबे समय से हो रही थी और मैं खुद ये तय नहीं कर पा रहा था कि पहली किताब दरअसल निकालनी कब है। दो हज़ार चार के आसपास मुझे राजकमल प्रकाशन के अशोक माहेश्वरी ने कहा था कि आपका पहला संग्रह आ जाना चाहिए, और मेरे तमाम जो वरिष्ठ कवि थे वो कहते रहते थे। हालांकि उस पूरे दौर में मैं कविताएं नहीं लिखता था, बंद किया हुआ था मैंने, फिर भी ये बार बार कहा जाता था। दो हज़ार सात में भारत भूषण अग्रवाल पुरस्कार मिलने के बाद फिर तो ये हो गया कि अब तुम्हें कविताएं लिखते हुए दस बारह बरस हो चुके हैं, तुम्हारे पास खूब सारी कविताएं हैं, तो क्यों ना अपना संग्रह निकाल दो। मुझ में हमेशा एक डर था उस पहली किताब के लिए, और उस डर से बाहर निकलने, उसे ओवरकम करने में मुझे बहुत प्रयास करने पड़े। ऐसा कहें कि शायद कोई आत्मविश्वास की कमी थी या अपनी कविताओं को लेकर के एक ख़ास किस्म का संदेह था, असंतोष था। विष्णु खरे ने इसमें एक अच्छी भूमिका निभाई कि उन्होंने उस आत्मविश्वास को थोड़ा बढ़ाया, उस संदेह को कम किया। दो हज़ार नौ के आसपास मैंने उनसे बातचीत की और कहा कि उन्हीं ने मुझसे कहा कि अब तो अब तो संग्रह निकालो तुम।
जी
मैंने कहा फिर आप एक बार देख लीजिए, एक नज़र उस पर डालिए आप, और अगर मेरा संग्रह आएगा तो मैं चाहूँगा कि उस पर आप लिखें, क्योंकि विष्णु खरे बिल्कुल जब मैंने कविता लिखने की शुरुआत की थी मुदित उन्नीस सौ छियानवे के आसपास से, उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे के आस से विष्णु खरे मेरे प्रिय कवियों में रहे और मैंने उनकी कविताओं से और उनके लेखन से बहुत कुछ सीखा।
जी जी
तो दो हज़ार नौ में विष्णु जी से मैंने कहा कि तब मैं ज़रूर ये गुजारिश करूँगा आपसे कि इसमें कुछ आप लिखें, कुछ ब्लर्ब, कुछ पंक्तियाँ, कुछ बातें। उन्होंने खुद कहा कि ये कविताएं इतनी आ, बेचैन करने वाली हैं कि मैं ब्लर्ब या फ्लैप से बात नहीं बनेगी मेरी, मैं पूरी की पूरी एक भूमिका लिखूंगा।
वाह, क्या बात।
मैंने कहा ठीक है।
<laughs>
मैंने अपनी पांडुलिपि बना करके उन्हें दे दी और उन्होंने एक भूमिका उस पर बना दी थी।
हम्म
तो ये पूरा सब कुछ करने में लगभग छः आठ महीने का समय लगा।
हम्म
दो हज़ार नौ में ये बातचीत हुई और तब तक मेरे घर में तो सिर्फ भावना को ये बात पता थी, क्योंकि उसे सब बातें पता होती हैं और ख़ास करके मेरी जो रचनात्मक यात्रा से जुड़ी हुई हर पहलू से वो वाकिफ़ होती है।
जी हाँ।
तो उसे तो पता था कि कविता संग्रह की तैयारी हो रही है, पांडुलिपि बन चुकी है। उसके अलावा बाकी किसी को ये बात पता नहीं थी कि आलाप में गिरह की पांडुलिपि तैयार है। मैं, विष्णु जी, दो लोगों के बीच ये बात हो रही थी और चूँकि अशोक माहेश्वरी भी शुरू से इन्वॉल्व थे तो अशोक जी को ये बात पता थी।
जी जी
तो जब उन्होंने भूमिका बना करके दे दी, भूमिका लिख दी, जिसे हमने आफ्टर वर्ड की तरह किताब में शामिल किया, तो उसके कुछ ही दिनों बाद, दो मुझे याद है दो हज़ार दस का पुस्तक मेला था मुझे, जिसमें आलाप में गिरह छप करके बाहर आई, नामवर जी के हाथों उसका लोकार्पण हुआ था दो हज़ार दस दिल्ली पुस्तक मेले में।
जी।
और वो इसलिए भी मुझे याद है क्योंकि वो दूसरा मौका था मेरे जीवन का जब मैं पुस्तक मेले में गया था।
हम्म।
उसके पहले एक बार दो हज़ार चार में गया था और दूसरी बार दो हज़ार दस में और तीसरी बार पिछले साल।
जी। जी।
<laughs>
तो पहली बार जब किताब हाथ में आई आपकी अपनी किताब, वो क्या आ, क्या फीलिंग्स रही उस दौरान?
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल आश्चर्यचकित होने जैसा था ये। ये तो पता था कि मेरी किताब आएगी, ऐसा तो मैं नहीं कहूँगा कि मुझे नहीं पता था, मुझे बहुत अच्छी तरह पता था कि आज नहीं तो कल वो किताब आनी है, लेकिन इस तरह से आएगी ये बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था। जब मैंने किताब को पहली बार देखा तो सामने नामवर जी बैठे हुए थे और नामवर जी के हाथ से लेकर के, क्योंकि मैं भी उस कार्यक्रम में देर से पहुंचा था और उसके पहले तक मेरे पास कोई प्रति नहीं थी।
अच्छा। वाह। जी। हम्म।
और वहाँ पहुँचना भी देखो ना एकदम बिल्कुल इस तरह से हुआ था कि ये तय हो गया था कि पुस्तक मेले में आपकी किताब का लोकार्पण होगा और उसी समय आपके पास प्रतियाँ पहुँच जाएंगी।
हाँ।
और दफ्तर में मेरे पास उस समय मैं अखबार में काम करता था, दफ्तर में छुट्टियाँ नहीं थी मेरे पास, किसी तरह हमने मैनेज करके कि हम लोग किताब का लोकार्पण कल है तो आज रात की भोपाल एक्सप्रेस से हम दिल्ली पहुंच जाएंगे।
अच्छा।
मैं घर पहुंचा, मैंने भावना को बताया कि नौ बजे की ट्रेन है, सात बजे घर पहुंचा, नौ बजे की ट्रेन है, मुझे जाना है और कल लोकार्पण होगा, ये तो है। तो मेरी बेटी जो है वो उस समय वो लगभग छः साल की थी स्वधा, वो तैयार हो गई, नहीं मुझे भी चलना है, मुझे भी चलना है, मुझे भी, उसने ज़िद कर ली।
जी। <laughs>
तो हम जब लोकार्पण में पुस्तक मेले अगले दिन पहुंचे तो मैं और मेरे साथ में स्वधा भी थी।
हम्म।
तो वो इसलिए भी बहुत यादगार अनुभव है मेरे लिए, क्योंकि उन कविताओं का या उसमें जो पहली कविता है उसका स्वधा के साथ बड़ा गहरा रिश्ता था, क्योंकि स्वधा एक बच्ची के रूप में मुझे बहुत इंस्पायर करती थी।
अरे वाह।
तो पहली प्रति स्वधा के हाथ में थी, सामने नामवर जी बैठे हुए थे और मैं खुश था।
वाह। <laughs> वाह, क्या बात, बहुत बढ़िया।
<laughs>
सर, जैसा आप बता रहे थे कि पहली किताब आई और पहली ही किताब में पहली ही कविता आपकी बेटी स्वधा के लिए आपने लिखी है, तो उसको तो हम सुनना चाहेंगे और उसके बारे में भी कुछ बताइए।
ज़रूर। किताब में पहली कविता है वो स्वधा के लिए है, हालांकि वो लिखी बहुत बाद में गई थी।
ये उस समय की है जब स्वधा दो ढाई साल की थी और उसने लगातार पानी दे दे करके गमले में एक मरे हुए पौधे को ज़िंदा कर दिया था।
ओ,
और वो पूरा का पूरा जो प्रसंग था वो मेरे लिए बहुत इंस्पिरेशनल था, क्योंकि हमने लगभग उम्मीद छोड़ दी थी।
जी। हम्म।
उस प्रसंग से प्रेरित होकर के ये कविता लिखी थी। नीम का पौधा। ये नीम का पौधा है जिसे झुककर और झुककर देखो तो नीम का पेड़ लगेगा।
वाह।
और झुको थोड़ा और, मिट्टी की देह बन जाओ, तुम इसकी छांव महसूस कर सकोगे। इसे एक छोटी बच्ची ने पानी दे दे के सींचा है, इसकी हरी पत्तियों में वो कड़वाहट है जो जुबान को मीठे का महत्व समझाती है।
वाह।
जिन लोगों को ऊंचाई से डर लगता है वे आएं और इसकी लघुता से साहस पाएं।
वाह।
जिन लोगों को ऊंचाई से डर लगता है वे आएं और इसकी लघुता से साहस पाएं।
वाह, बहुत सुंदर कविता है, बहुत सुंदर। तो ऐसा है क्या कि अ, मैंने सुना है कि उपमा बहुत बनता है घर पे और सर बनाते हैं खास करके, नाश्ता यही ज़्यादातर होता है। तो अम, मैंने ऐसा भी सुना है कि आप उपमा खा खा करके बोर हो चुके हैं आप।
पूरा ट्वेंटी ट्वेंटी हमने उपमा ही खाया है, क्योंकि माँ की क्लास होती है और पापा को फिर जल्दी जल्दी बनाने में वही आता है और वो हल्दी भी नहीं डालते।
हाँ। ओ।
<laughs>
<laughs> बहुत अनबेरेबल उपमा होता है, जिसको बोलते हैं ये साउथ इंडियन उपमा है, ऐसा ही बनता है, ऐसे ही खाया करो।
अच्छा।
तो अब
तो सर क्यों उपमा क्यों?
सबसे आसान होता है उसे बनाना। कई बार ऐसा होता है कि किचन में समय ही नहीं होता, और समय के साथ साथ एक चीज़ ये भी है कि मे, मेरी रुचि जो है, मेरा इंटरेस्ट उपमा में या दक्षिण भारतीय खाने में इसमें बड़ा रहता है।
हाँ। जी।
वो सादगी, वो सादापन मुझे बहुत पसंद आता है, मैं उस तरफ चला जाता हूँ, इन लोगों को नहीं पसंद आता।
हाँ। तो अ, उम, जो परिवार वाला टाइम होता है, मुझे लगता है कि ज़्यादातर खाने का वक्त ही होता है, अ, उम, अ, या और भी खाने के अलावा?
कहाँ कोने में डालना है? बस।
खाने के समय हम लोग ज़्यादातर एक साथ में होते हैं, इसी टेबल पर होते हैं, और खाना खाते समय यानी डाइनिंग टेबल पे ज़माने भर की बातें हम लोग कर लेते हैं। हाँ हाँ, मतलब इनकी अगर कोई समस्या है तो उसकी बात कर लेंगे, अगर इनके साथ कोई चीज़ है वो बात कर लेंगे, अगर मेरे लेखन से जुड़ी हुई कोई चीज़ है, मैंने कुछ नया इस बीच में लिखा है, वो इन लोगों से शेयर कर लूँगा।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ हाँ। अच्छा।
तो वो सारी चीज़ें जो है ना खाने के समय, और कई बार जैसे आमतौर पर लोग बीस मिनट गुजारते हैं डाइनिंग टेबल पे, तो हम लोग एक एक घंटा, सवा सवा घंटा भी बैठ जाते हैं ताकि बातचीत हो जाए उसी बहाने।
वाह वाह वाह।
तो एक अ, अभी जैसे सर कह रहे हैं कि अम, नई कविताओं पर भी बातचीत हो जाती है, तो आप लोग को पढ़ते हैं सर का लिखा हुआ, तो क्या कैसा लगता है पहली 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 बार कोई एक नई कविता पढ़ के?
मैंने मैंने सब नहीं पढ़ा है, सिर्फ मैंने एक पोएम पढ़ी है, वो है वो नींद में मुस्कुराओगी वाली, वो मेरी फेवरेट है।
हम्म। अच्छा, वाह, मेरी भी। <laughs>
और बाकी मैंने सिर्फ इस बार उस पार पढ़ा है, वो भी मैंने वो जिस चैप्टर में बीबी की डेथ हो गई उसके आगे नहीं पढ़ा है अभी तक।
अच्छा। ओ।
तो ये this is the first book जो मैंने पढ़ी है जो मुझे अच्छी लगी है, क्योंकि थोड़ा सा फैंटेसी और यंग अडल्ट है तो इसलिए वही पढ़ी है और नहीं पढ़ा कुछ।
अच्छा। हाँ हाँ। बढ़िया। आप पढ़ रहे हैं उस पार या?
हाँ हाँ, उस पार।
अच्छा।
तो अभी तक तो पूरा पढ़ चुका हूँ।
अच्छा।
अ, बीच में अभी कोई एटीन्थ या नाइनटीन चैप्टर में था, तो उसमें कोई एक ऐसा सीन था कि वो रात को तीन बजे मंदिरा को लेके वापस ऐसे आ रहा रहता है घर में, वो कहीं पे बैठी रहती है। तो उसमें एकदम से वो अ, कहता है कि कुत्ते मेरी तरफ देख के ऐसे भौंक रहे थे जैसे मेरे पीछे कोई अदृश्य चल रहा हो।
हम्म। वाह।
तो मैं <laughs> अंधेरे में बैठ के पढ़ रहा था अकेले। अ, मैं पेट कर लेटा हुआ था, इधर सामने एक ऐसे कुर्सी खाली पड़ी थी और पीछे ऐसे पूरा कोई नहीं था।
हम्म।
मैं डर गया, मैंने बंद करके मैं भाग के बाहर आ गया, इन लोग के साथ बैठ गया।
हम्म।
तो तब दो दिन तक कुछ नहीं पढ़ा था मैंने, लेकिन उसके बाद जब ये लोग साथ में रोशनी में बैठे हुए थे तब पढ़ा था वापस।
तो ये बात फिर बताई थी?
हाँ, बताई थी ना।
तो हम्म हम्म।
और सजेशन भी दिया था।
अच्छा।
हाँ, पापा ऐसा मत लिखो जिसको पढ़ के डर लगे।
डर लगा।
हम्म, पर तो फिर पूरा वैसा ही है, वो बेबी की डेथ भी डरावनी है।
हाँ, और स्वधा ने जब वो बेबी की डेथ हो गई उसके बाद पढ़ा नहीं।
हम्म।
मैंने दो तीन बार कहा गुड्डू चार एपिसोड हो गए तुम पढ़ो, बोलती मेरा मन खराब है मैं नहीं पढ़ूंगी, उसमें बेबी की डेथ हो गई है मुझे नहीं पढ़ना है।
ओ।
और ये तक था कि आप चेंज नहीं कर सकते थे क्या, बेबी को मारा क्यों, बेबी को जिंदा रख सकते थे, है ना।
हाँ। हाँ।
तो गीत के लिए क्रिटिक्स जो है पहले घर में ही है।
नहीं, जरूरी।
उस पार एक ऐसी किताब है मुदित,
हम्म।
जिसकी योजना इसी टेबल पे बनी है।
वाह।
Nineteen twenty
हम्म nineteen twenty two thousand twenty तुम तो सौ साल पहले चली गई, उस समय मैं जिंदा भी नहीं था।
two thousand twenty.
पिछले साल पिछले साल दो हज़ार बीस में खा यहीं पर हम लोग खाना खाते समय कुछ ऐसे मुद्दे निकले, आ, मैं इसने कुछ kahaniyan सुनाई, इन्होंने कुछ एक्सपीरियंसेस सुनाए, और मैंने कहा कि अरे यार ये तो एक बहुत अच्छी किताब बन सकती है, इसमें किताब का पूरा बीज है।
ट्वेंटी ट्वेंटी
तो उस समय इन लोगों को समझ में नहीं आया, मैंने कहा मैंने सोच लिया है इस पर।
किताब होगी।
हाँ ये एक बात है, जस्ट उसी समय लॉकडाउन लगा था, ये अप्रैल दो हज़ार बीस की बात है, तब उसकी पूरी योजना बन गई और हम लोगों ने, मतलब मैंने फटाफट फटाफट नोट्स बना लिए थे।
हाँ।
जब उसको लिखने की बारी आई तो इसी टेबल पर उसके शुरुआती चैप्टर्स लिख करके पढ़े गए, उस पर डिस्कस किया गया। इन बच्चों ने अपने इनपुट्स दिए, इन्होंने अपने इनपुट्स दिए कि यहाँ ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
ज़्यादातर इनपुट्स मैंने मान लिए थे, बस वो जो बेबी की जो डेथ हुई है वो इन लोगों को, ये उससे सहमत नहीं थे।
अच्छा।
इनका कहना था कि कोई और डिवाइस की जा सकती, क्योंकि आप दस दिन के बच्चे की उसमें मृत्यु हो रही है, ये बेहद दुखद है।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
और उससे भी ज़्यादा ख़राब वो है कि वो लोग को पता भी नहीं था और वो लोग हंस रहे थे
कि वो हाँ,
ओ।
वहाँ पे।
उन्हें पता भी नहीं था और उनकी गोद में उस बच्चे की मृत्यु हो गई।
हम्म।
ये इन्हें भी दुखद लगा और मेरे तमाम पाठकों के जो संदेश आए, मैसेजेस आए, उसमें भी लोगों को दुखद लगा वो।
हम्म। हम्म। और ऐसे जैसे जैसे आपने कहा कि ज़्यादातर वक्त खाने के दौरान मिल जाता है बातचीत करने का, तो छुट्टियां बिताए हुए कितना समय हो गया परिवार के साथ?
हम्म हम्म मैंने तो वैसे मुझे खुद को छुट्टी लिए हुए, काम से छुट्टी लिए हुए तो पता नहीं कितने
सबके एक्सप्रेशन बताएंगे।
हम्म।
बरस हो गए हैं, क्योंकि लगभग दस साल से मैं ऐसा कोई काम तो करता नहीं हूँ जिसमें मुझे दफ्तर जाना पड़े।
जी।
मेरा दफ्तर मेरे घर में ही है, मैं हमेशा लिखता हूँ, तो जिस समय मन करता है उस समय उठ जाता हूँ।
जी।
तो लोग कहते हैं कि चौबीसों घंटे तुम्हारी छुट्टी होती है, सातों दिन तुम्हारी छुट्टी होती है। इसको देखने का दूसरा तरीका यह है कि मेरी छुट्टी किसी दिन नहीं होती, मैं सातों दिन काम कर रहा होता हूँ।
हम्म।
तो छुट्टी बहुत समय हुआ। ये <laughs> बताती हैं कि पता नहीं पिछली बार कब हम साथ में गए थे।
मैं वही बोलने वाली थी, मुझे याद भी नहीं है कि लास्ट टाइम हम कब सब साथ में थे।
<laughs>
कोई ऐसी जगह आपकी या आपकी या सभी लोगों की कोई एक पसंदीदा जगह है जहां आप लोग जाना चाहें छुट्टियों में, कोई खास जगह सोच ऐस, कभी सोचते हैं ऐसा कि हाँ यार वहाँ जाएंगे?
मुझे नॉर्थ ईस्ट जाना है, मैंने नॉर्थ ईस्ट नहीं देखा।
हम्म। ठीक है, तो जाने कहीं?
अच्छा।
<laughs>
<laughs> अरे धोनी के घर जाएगा रांची।
<laughs>
हाँ।
धोनी के।
हाँ पक्का वही।
हाँ, तो ये इसमें तो सर का भी फायदा होगा
हाँ,
हाँ, फिर वो मुझे नॉर्थ ईस्ट नहीं ले जाएंगे, पहले उधर चले जाएंगे।
<laughs> चलो धोनी के घर जाएंगे।
वहां से भी वहां से चले जाएंगे।
<laughs>
मैम आपको हम्म, है कोई ऐसी जगह?
मुझे तो पहाड़ पसंद है ज़्यादा। <laughs> तो मैं परिवार के साथ पहाड़ों में ही पसंद करती हूँ जाना।
ओके।
और गीत के मतलब गीत का और मेरा बहुत अच्छा समय पहाड़ों में भी बीता है, है ना?
हम्म।
यादें हमारी पहाड़ों की बहुत अच्छी हैं।
भावना पहाड़ की रहने वाली हैं, कुमाऊं कुमाऊं अंचल में पिथौरागढ़ नाम का एक शहर है, पिथौरागढ़ की रहने वाली हैं।
हम्म। हम्म।
और मैंने और भावना ने पिथौरागढ़ में बहुत, हाँ हाँ एक अच्छा समय गुजारा पिथौरागढ़, अल्मोड़ा और पिथौरागढ़ के आगे मुंशियारी, चंडाक, इन सारी जगहों पर घूमते हुए।
हम्म।
तो पहाड़ की स्मृतियाँ हमारे अंदर बड़ी गहरी और बहुत रूमानी हैं और हम चाहेंगे कि जब कभी अच्छा समय हो, साथ समय गुजारना हो, तो हम वापस पहाड़ चले जाएं।
वाह। तो आप लोग मिले कैसे ऐसे? हम्म,
मिलने की बात ऐसी मुदित कि बचपन से हम लोग साथ में हैं, पांचवी क्लास से हम लोगों का साथ है।
अच्छा।
हाँ।
वाह।
<laughs> मैं एक क्लास आगे था, ये एक क्लास पीछे, और हम एक ही स्कूल में पढ़ा करते थे और हमारे परिवारों के बीच मित्रता थी, परिचय था, हम भी एक दूसरे को अच्छी तरह जानते थे। उल्टा इनकी बड़ी बहनों के साथ हमारा ज़्यादा संपर्क था और एक लंबे समय तक फिर हम केवल परिचय के दायरे में रहे, एक दूसरे से मिलते जुलते थे, हाय हेलो भी होती थी, आसपास ही नज़दीक ही रहते भी थे।
हम्म।
लेकिन सोलह की उम्र में जब हम लोगों ने नुक्कड़ नाटक शुरू किया था, रंग कर्म करते थे हम मुंबई में, और नुक्कड़ नाटक में मेरा ही आइडिया था कि हम सब लोग नुक्कड़ नाटक करेंगे।
अच्छा।
हमारे पास एक बहुत बड़ा ग्रुप था सत्रह अठारह लोगों का, उसमें अभिनेत अभिनेताओं की कमी पड़ गई थी, हमें ना कुछ अभिनेत्रियां भी चाहिए थी, तो हमने इस याद करके इनको ढूंढ इनको ढूंढ करके लाए और जस्ट सात या आठ ही दिन हुए होंगे रिहर्सल को।
हम्म। अच्छा। <laughs> हाँ।
मैं भी बड़ा ईगोइस्ट, इनका भी ईगो बहुत बड़ा, हम दोनों में टकराव हो गया।
हम्म। अच्छा। ओ। अच्छा।
और ऐसा टकराव हुआ, भीषण टकराव हुआ कि बाता बाती हो गई, गर्मा गर्मी हो गई। हमने इनको चार बातें बोल दी, इन्होंने हमें चार बातें बोल दी और ये चली गई ग्रुप छोड़ के।
ओ।
अब अभिनेता नहीं है तो फिर कैसे होगा नाटक, कैसे होगा नाटक? हमारा रुक गया, अटक गया। मेरे सारे दोस्तों ने मुझे समझाया, जाओ माफ़ी मांग लो, माफ़ी मांग लो।
अच्छा अच्छा।
तो मैंने तय किया कि जाके मैं माफ़ी मांगूंगा।
आप मान गए?
हम्म क्योंकि क्योंकि और कोई चारा ही नहीं था।
इतना ईगो, ईगो के साथ आप कैसे, मतलब चारा ही नहीं था
तीन चार दिन तक
प्रेशर था ना, प्रेशर था हाँ
बाकी लोगों की तरफ से प्रेशर। हाँ।
प्रेश
सबका कि भाई लेके आओ, क्योंकि जो रोल मुझे दिया गया था उसके लिए कोई लड़की तैयार ही नहीं हुई थी करने।
ओ।
मुझे बाल ठाकरे का रोल करना था। <laughs> मतलब रिहर्सल के समय हमारे बकायदा ऐसे तलवार रख दी गई थी जब हम रिहर्सल कर रहे थे सड़क पर ना,
<laughs>
हम्म।
सारे वहाँ के जो लोकल शिवसैनिक भी होते वो आ गए थे।
अच्छा।
ऐसे कर हमने कहा नहीं हम पॉजिटिव बोल रहे, पॉजिटिव बोल रहे।
तो चल खैर वो चीज़ तो किसी तरह मनाई गई, लेकिन ये हो गया कि इस अभिनेता को ले आओ नहीं तो नाटक कैसे होगा।
हाँ। हम्म। हम्म।
मैं पहुंच गया फिर इनके घर, और वो यादगार लम्हा है मेरे लिए, क्योंकि कॉल बेल जब मैंने बजाई और इन्होंने दरवाज़ा खोला तो उसी समय टीवी से गाना बज रहा था, मेरा पिया घर आया ओ राम जी।
हाँ। वाह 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 वाह।
अब ये तो मुझे घूर करके देख रही है ऐसे कि घर पे आ गया मनाने के लिए।
और बैकग्राउंड में गाना बज रहा है।
हाँ हाँ, और बैकग्राउंड में गाना बज रहा है, मेरा पिया घर आया ओ राम जी। मैंने कहा सुन ले, देख टीवी भी बोल रही है।
<laughs>
तो ये तो मुझसे खफा थी, बिना कोई जवाब दिए अंदर चली गई है।
हम्म। हम्म।
मैंने सोचा कि इनके पिताजी से बातचीत की जाए और मैंने इनके पिताजी को, बाबूजी को बहुत अच्छी अच्छी बातें बोली। और जब मैं लौट करके आया तो पिताजी ने इन्हें परमिशन दे दी कि तुम जाओ। <laughs>
जैकपॉट हिट करा पापा ने।
हाँ, तो कविताओं की जरूरत नहीं पड़ी मैम के लिए, मतलब?
ये बाबूजी की बेटी थी पूरी तरह से, तो मुझे ये बात नहीं शुरू में समझ में शुरू में समझ में आ गई थी ये बाबूजी की बेटी हैं और अगर बेटी का दिल जीतना है तो बाबूजी का दिल जीतना होगा।
अच्छा, तो बाबूजी के लिए कविताएं अच्छी होनी चाहिए।
नहीं, बिल्कुल नहीं, बाबूजी के लिए कविताएं नहीं, बाबूजी के लिए किताबें अच्छी हैं।
<laughs> हाँ।
हाँ, तो उनको मैंने अच्छी अच्छी किताबें दी थी, अच्छी अच्छी बातें की थी और वो एक ज़माने में जो है वो भी मतलब बहुत अच्छी चीज़ें पढ़ते थे वो।
अरे वाह। हम्म।
तो अच्छा साहित्य दोस्तोवस्की से लेकर राहुल सांकृत्यायन तक इनके पिताजी से उनके साहित्य पर चर्चा होती थी।
हम्म। अरे वाह। हम्म।
मज़े की बात है कि इस पूरे विवाद के बाद, झगड़े के पंद्रह दिन बाद मैंने इनको बोल दिया कि मैं तुमसे
<laughs>
<laughs> और मुझे जवाब ये मिला कि बाबूजी से पूछ के बताऊंगी।
इनकी प्रेडिक्शन सही थी।
वाह।
मैंने समझ लिया पापा की बेटी, मैंने तो इनको बोल दिया, मैंने इनसे पूछा कि जो भी तुम्हारे मन में हो। और एक ये और चीज़ है, तुमने कहा ना कविताओं की ज़रूरत नहीं पड़ी, मैंने जो इनसे पूछा था तो वो एक कविता के ज़रिए ही पूछा था, लेकिन वो मेरी कविता नहीं थी, वो जावेद अख्तर की कविता थी कि मैंने सिर्फ दो लाइन इन्हें एक कागज़ पे लिख के भेजी थी कि तुमको देखा तो ये ख्याल आया।
हाँ। हम्म। वाह। अच्छा। वाह वाह वाह। वाह वाह। <laughs>
<laughs>
This is so common now.
और अब ना तुमको देखा तो ये ख्याल आया, जिंदगी धूप तुम घना साया, जावेद अख्तर की कविता तो मैंने ये दे दी थी। और उसके बाद
और पकड़ा भी कॉलेज के गेट पर, ये मतलब पकड़ो और घर जाके खोलना, यहाँ खोलने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
तो मैं तो उसमें ही ना कि मुझे करना नहीं है और ये लोग मुझे मनाने के लिए लगे हुए हैं प्ले ये वो।
हम्म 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 हम्म।
मैंने भी घर में आके रख दिया।
अच्छा, पंद्रह दिन तक वापस नहीं आई थी
मतलब बाबू ने कहा जाओ करके, मैं जाती थी लेकिन मैं प्ले नहीं करती थी, जाके खड़ी हो जाती थी,
<chuckles>
और मनाने के लिए कहती थी।
एक्टिंग नहीं करती थी।
हाँ, ये इन्वॉल्व नहीं होती, बहुत कम इन्वॉल्व होती थी।
हाँ।
उस ज़माने में ऐसा था कि उम्र ही ऐसी थी कि अब इन्होंने इस तरह से थोड़ा सा खड़ूसपने के साथ मेरे साथ भी व्यवहार किया तो मेरे अंदर जो है प्यार जाग गया और मैंने जो है मैंने भी जो है एक तरह से प्रपोज कर ही दिया था।
हम्म। अरे वाह। वाह, क्या बात।
सबसे बड़ी चीज़ थी कि बाबूजी से पूछ के बताऊंगी। तो अब भी जब मुझे कोई चीज़ इनको बोलनी होती है तो बाबूजी से पूछ लेना।
<chuckles> वाह, बहुत बढ़िया, मजेदार कहानी है नहीं?
<laughs>
तो ये कहानी आप लोगों को पता थी पहले, मतलब?
बचपन से सब, मतलब अभी तो बहुत शॉर्ट में बताया उन्होंने।
अरे वाह। हाँ हाँ। <laughs> तो उस कहानी पे हम या तो एक किताब लिखवा सकते होंगे सर से, या एक फिल्म बन सकती होगी, ऐसा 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 कुछ है?
इनके लिए सस्पेंस नहीं, अभी भी सस्पेंस है वो।
हाँ, एक सस्पेंस है। अ, ऐसे ना दो हर साल एक दो तीन बार ये कहानी सबको सुनाई जाती है।
सब सुनने के लिए इतना वो रहते हैं, हमें सुनना है, हमें सुनना है।
हाँ हाँ, राइट राइट।
और अ, बस एक चीज़ है कि पापा ने जब प्रपोज कर दिया और माँ ने जब टाइम लिया कि नहीं मैं बाद में आंसर दूंगी, तो ये नहीं बताते लोगों कि माँ ने हाँ कैसे बोला।
हाँ हाँ,
ये मिस्ट्री है जो किसी को नहीं पता।
किसी को भी नहीं पता, किसी को भी नहीं।
और ये दोनों ऐसे ना ब्लश ब्लश करने लगते हैं एंड they नेवर टेल कि माँ ने पापा को हाँ कैसे बोला।
अभी भी कर ही रहे हैं।
तो मुझे लगता है मैं ये सवाल नहीं पूछूंगा, इसको मिस्ट्री ही रहने देते हैं।
पर फिर अगर ऐसे किताब या मूवी बनेगी तो फिर तो मिस्ट्री तो।
एंड एंड यहीं पे हो जाएगा, लेटर देके घर जाके खोलना।
पर एक चीज़ है, पापा माँ को बहुत अच्छे अच्छे गाने लिख गाने भेजते
आफ्टर
हाँ
थे, तो ये गाना शायद मैंने पापा से ही सुना है या क्या, वो ब्रायन एडम्स का everything I do I do it for you, ये पापा ने माँ को लिख के भेजा था और ये
hmm.
वाह,
जब मुझे पता चला, मैंने सुना, तो ये मुझे भी बहुत पसंद आया।
वाह,
मुदित, क्या है ना, मेरी और भावना की प्रेम कहानी में संगीत की बहुत बड़ी भूमिका रही है।
जी, अच्छा।
आ, ऐसा है कि उस ज़माने के चाहे ब्रायन एडम्स के गाने हों या जॉर्ज माइकल के गाने हों, मैडोना के गाने हों या पेट शॉप बॉयज़ के या गन्स एंड रोजेस के, वहाँ से लेके मुकेश के गानों तक हमारे कई गाने पसंदीदा एक जैसे रहे।
हम्म हम्म,
हम एक दूसरे को कैसेट्स देते थे, एक दूसरे को गाने सुनाया करते थे, कभी कभार गा भी दिया करते थे।
अरे वाह। तो एक क्यों सुन, एक गाना तो सुन सकते हैं ना सर से, है ना? <laughs> कोई एक अपनी पसंद का या मैम की पसंद का भी हो सकता है, जाहिर सी बात है।
<laughs> मैं ब्लश न करने लग जाऊं।
हाँ, कर ही रहे हैं।
कर रहे हो।
<laughs> सुनो। चांद सी महबूबा हो मेरी कब ऐसा मैंने सोचा था, हाँ तुम बिल्कुल वैसी हो जैसा मैंने सोचा था। चांद सी महबूबा हो मेरी कब ऐसा मैंने सोचा था। टिंग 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 टिंग।
वाह वाह, क्या बात, क्या बात। तो एक फुल टाइम लेखक बनना या ये फैसला लेना कि अब मुझे बाकी के जो दूसरे काम हैं उनको साइड में कर देना चाहिए और लेखन को ही फुल टाइम लेकर के आगे बढ़ना चाहिए, तो कैसा रहा ये दौर जब आपने ये फैसला लिया? क्या मुश्किलें हुई या क्या चल रहा था दिमाग में, तो उस बारे में अगर आप कुछ बताना चाहें तो।
मैं वैसे काफ़ी समय से ये सोच रहा था कि मुझे अपना पूरा समय लेखन को देना चाहिए, क्योंकि पूरा समय देने के बाद जो रचनात्मक संतोष मुझे मिलेगा वही तो मेरा अपेक्षित है, वही तो मैं चाहता हूँ।
जी।
तो ये डिसीज़न लेना, इस फैसले तक पहुँचना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। अपने आप से मैं पूछता था, ख़ुद को समझाता था कि कोई क्रिकेटर
हम्म।
पूरा समय अपने क्रिकेट को देता है, कोई गायक पूरा का पूरा समय अपने रियाज को और अपने परफॉर्मेंस को देता है।
हम्म।
इसी तरह किसी भी क्षेत्र में सफलता पाने के लिए हमें पूरा प्रयास उसमें करना चाहिए, ये मुझे फील होता था।
हम्म।
लेखन अगर नौकरी के साथ मैं कर रहा हूँ तो लेखन के साथ जो मेरा व्यवहार है वो पार्ट टाइम जॉब की तरह लगने लगता था।
जी जी।
तो क्या हम पार्ट टाइम जॉब करके उस सफलता को, उस कामयाबी को पा सकते हैं जो मुझे रचनात्मक संतोष से भर दे? क्या ऐसा है?
हम्म।
तो मुझे लगता था कि नहीं, मेरे साथ ऐसा नहीं है।
हम्म। हम्म।
इसीलिए मैंने एक बहुत बड़ा और बहुत कड़ा फैसला लिया कि मुझे पूरा समय अपने लेखन को देना है।
हाँ।
ये मुश्किल काम है मुदित, ये चुनौती भरा काम है, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ, कोशिश मैंने की।
जी जी जी। जी। क्या बात। तो जैसा कि हम सुबह बात कर रहे थे कि ज़्यादातर समय लिखने का रात में आप ज़्यादा बेहतर दे पाते हैं समय की, रात में लिखना ज़्यादा होता है। तो शुरू से ही ऐसा रहा या धीरे धीरे आदत हो गई रात में लिखने की और दिन छूट गया, ऐसा कुछ?
लिखने के मामले में तो मेरे साथ ऐसा है कि रात ही रात रही। ऐसा लगता है कई बार तो मैं मजाक में कहता भी हूँ कि मैं चांद हूँ, रात को ही उगता हूँ।
अच्छा। हम्म। अरे वाह।
तो मेरा जो लेखन है वो भी रात को ही उजागर होता है, रात को ही रोशन होता है। और ये ना कोई आज से नहीं, जब मैंने बिल्कुल लिखने की शुरुआत की थी सोलह सत्रह साल की उम्र में, तब से ये चीज़ें चली आ रही हैं मेरे साथ।
हम्म। हम्म।
तो बाद में किसी टोने टोटके की तरह भी मैंने जोड़ के रखा कि अब जब अच्छी कविताएं मैंने रात को लिखी तो रात का इंतज़ार किया जाए, क्योंकि अच्छी कविताएं, अच्छी कला, अच्छा वाक्य एक सपने की तरह होता है।
हम्म। हाँ।
और सपने, सबसे सुंदर सपने, मीठे सपने रात के समय हम पर उतरते हैं।
क्या बात, कितनी सुंदर बात।
तो दरअसल कई बार ऐसा होता है कि अपनी इस मेज़ पर बैठे बैठे मैं चेतना की उस अवस्था में पहुंच जाता हूं जो एक तरह की सुषुप्त अवस्था है, और वाक्य, कविताएं, रचनाएं ये किसी सपने की तरह मुझ पर उतरने लगती हैं।
हम्म। वाह।
मैं अपने अगले सवाल पर जाने के पहले मैं थोड़ा <laughs> मुझे लगा कि ये मुझे जज्ब करने के लिए थोड़ा सा समय इसको लगेगा। इतनी सुंदर बात आपने बताई है कि रात का वक्त ही क्यों है।
हम्म हम्म हम्म।
तो जैसे कि अभी रोज़ लिखना ही होता है और चूँकि अभी आप उस पार पे काम कर रहे हैं जैसा आप बता रहे थे, तो उसमें रोज़ लिखना ही है और एपिसोड दर एपिसोड जाना है वो। तो कई बार ऐसा होता है ना कि प्रेशर में लिखना आ, आ, कितना आपके लिए कंफर्टेबल होता है, या कई बार ऐसा होता है कि आ, लिखना है लेकिन लिखा नहीं जा रहा है, ऐसी सिचुएशन कभी होती है कि देना है और लिखा नहीं जा रहा, तो कभी ऐसा लगता है?
हाँ, बिल्कुल ऐसी सिचुएशन आती है और अक्सर आती है कि आपको कोई चीज़ भेजनी है, डिलीवर करनी है, लेकिन आप उसे लिख नहीं पा रहे हैं।
हम्म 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 हाँ।
ठीक उसी समय पर ये खुद को याद दिलाना पड़ता है कि अब तुम बीस साल पहले वाले एमेच्योर राइटर नहीं हो, अब तुम पूरी तरह प्रोफेशनल राइटर हो जो अपना पूरा समय लेखन को दे रहा है।
हम्म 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 हम्म
तो इस तरह की सारी बाधाओं को खुद से दूर रखना तुम्हारी नैतिक ज़िम्मेदारी भी है।
हम्म
ये खुद को मैं समझाता हूँ और इसी क्रम में मैं कई बार उन बाधाओं को पार कर जाता हूँ।
हम्म
कई बार ऐसा होता है जब बिल्कुल लिखने का मन नहीं कर रहा है, मैं पूरी ईमानदारी से अपने वाक्यों को आवाहन कर रहा हूँ, उन्हें बुला रहा हूँ और वे आ नहीं रहे हैं।
हम्म।
तब मैं उन्हें छोड़ करके कोई और काम करने लगता हूँ, घंटे भर के लिए, दो घंटे के लिए।
हाँ।
कभी किचन में चला जाता हूँ, कभी अपने पौधों के पास चला जाता हूँ, या कुछ भी नहीं तो बच्चों के साथ बातें करने लगता हूँ। तो इन सब के बीच कई बार प्रेरणा के कुछ नए बिंदु और पल मिल जाते हैं जो वापस कहानी के उस सिरे तक मुझे पहुंचा देते हैं।
हम्म। क्या बात है। तो इसी दौर में पढ़ने का समय भी शामिल होता है रात के वक्त में?
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। मेरे लिए लिखना और पढ़ना दोनों अलग-अलग नहीं है।
हम्म।
मैं लोग शहरों में आवारगी करते हैं, गलियों में आवारगी करते हैं, मैं किताबों के बीच आवारगी करता हूँ, टेक्सचुअल आवारगी।
वाह।
तो मैं जब लिख रहा होता हूँ तो ठीक उसी समय हो सकता है कि कोई एक रेफरेंस ऐसा आ जाए कि उस उसके लिए मुझे कोई एक किताब उठानी पड़ जाए।
हाँ।
मैं वो किताब उठाऊंगा और उस समय मेरा वो लिखना रुक जाएगा, मैं उस किताब में डूब जाऊंगा, उसे पढ़ने लग जाऊंगा।
हम्म।
दरअसल मेरे जैसे लेखक का बहुत सारा समय इसलिए भी ख़राब हो जाता है क्योंकि मैं किताबों के बीच चला जाता हूँ, वो टेक्सचुअल आवारागर्दी करने लगता हूँ, तो इसका एक अलग प्रभाव पड़ता है।
हाँ हाँ। जी।
हम्म।
तो अ, उम, अ, लिखते हुए अ, कभी जैसे ब्रेक लेना हो, तब वो क्या आपके किस तरीके के ब्रेक्स होते हैं अ, लिखने के दौरान?
हम्म हम्म
जाहिर सी बात है ब्रेक तो लेना होता होगा।
डिपेंड करता है कि उस समय क्या समय हो रहा है, दिन का कौन सा पहर है, रात का कौन सा पहर है, किस तरह की मनस्थिति है।
हम्म। हम्म।
अगर ऐसा कोई ब्रेक मुझे दिन के समय लेना होता है तो घर परिवार और बच्चों के बीच जाकर के मस्ती करता हूँ। शाम या रात के समय कोई ऐसा होता है तो भोटू के साथ, जो मेरा पेट है, उसके साथ थोड़ा समय गुजारता हूँ।
हम्म।
या फिर वही एज़ यूजुअल, जब भी कभी मैं कहीं अटकता हूँ अपने लेखन में, मैं किचन में चला जाता हूँ और कोई ना कोई चीज़ बनाने लगता हूँ, क्योंकि किचन और कविता, किचन और कहानी, यानी दोनों रचना कर्म में बहुत गहरा संबंध है।
हम्म। वाह। हम्म।
जैसे किचन में आप कई सारी चीज़ों को मिला करके एक नया स्वादिष्ट चीज़ बनाते हैं, लेखन में भी वही है।
हम्म।
कई सारी अनुभूतियों और भावनाओं को मिला करके एक नई स्वादिष्ट, लजीज, आकर्षक रचना की आप सृजन कर देते हैं।
जी। या, क्या तो हम्म, रात में ज़्यादातर क्या प्रेफर करते हैं? चाय अ, के दौर चलते हैं या कॉफ़ी के?
दोनों ही चीज़ों में कई बार ऐसा होता है, डिपेंड करता है कि उस समय क्या मूड है, कौन सी चीज़ क्रेव कर रही है।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
कई बार ऐसा होता है रात के समय कॉफ़ी बनाना ज़्यादा आसान होता है, क्योंकि मैं कॉफ़ी भी बिल्कुल अपने उसी साधारण तरीके से बनाता हूँ कि पानी उबाला और उसमें थोड़ी सी कॉफ़ी कप में मिला दी, क्योंकि न तो मैं शक्कर या कुछ भी उसमें लेता नहीं हूँ।
हम्म। हम्म।
ब्लैक कॉफ़ी बिल्कुल नीट उसी तरह से। तो रात के समय कई बार वो मुझे
तो वो मुझे पीने मिलेगी मतलब। <laughs> आज के दौरान जो ब्रेक होगा उसमें पीने मिलेगी।
<laughs> बिल्कुल, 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 बिल्कुल वैसे ही मेरे हाथ से बनी हुई काली कॉफ़ी।
<laughs> जी जी, मज़ा आएगा।
हम्म हम्म।
तो अम, अ, अगर आपको लगता है कि हम ब्रेक ले सकते हैं तो कॉफ़ी हम बना सकते हैं।
जी हाँ, बिल्कुल, चलिए ना कॉफ़ी बना के आते हैं हम।
जी। जी ठीक। तो उस पार का काफ़ी जिक्र हो रहा है, सुबह से हम उस पार पे बात करें तो मुझे लगता है कि हमारे दर्शकों को ये बताना चाहिए कि उस पार आखिर पढ़ा कहाँ जा सकता है। तो अगर आप गीत जी का नया नॉवेल उस पार पढ़ना चाहते हैं तो बिंज ऐप डाउनलोड कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप लिंक पर क्लिक कीजिए और बिंज ऐप डाउनलोड कर लीजिए। उस पार नॉवेल को तो पढ़िए ही, साथ में बहुत सारे लेखकों की नई किताबें ख़ास तौर पर बिंज ऐप पर पढ़िए। तो आखिरी एक सवाल है, आपको क्या लगता है कि आप किस व्यक्ति के घर जाना चाहेंगे जो आपको लगता है कि शायद आपके घर कभी नहीं आ पाएंगे, तो वो कौन होंगे और क्यों?
ऐसे कहें कि हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। मैं तो बहुत सारे लोगों के यहाँ जाना चाहूँगा, लेकिन अगर एक ही कहना हो तो ओरहान पामुक, तुर्की के बहुत बड़े लेखक, जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, वो मेरे प्रिय लेखक हैं।
हम्म हम्म
समकालीन लेखकों में उनके साथ मैं एक दिन का समय ज़रूर गुजारना चाहूँगा, अगर ये इच्छा पूरी हो सकी तो।
क्या बात है। तो जल्दी ये इच्छा पूरी हो, मेरी ऐसी ही उम्मीद है।
<laughs> धन्यवाद।
और दिन भर, और मैं तो कहूँगा कि रात का भी समय आपने <laughs> हमें दिया, हमारे साथ बातचीत की, और वही जो कि मैं घर आना चाहता था आपके, और ये संभव हुआ, तो इसके लिए आपका तो शुक्रिया है ही, साथ में पूरे परिवार का मैं hindinama के तरफ से बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा।
बहुत धन्यवाद मुदित, आपका भी बहुत शुक्रिया, आपका और hindinama का भी।